तो हेलो दोस्तों, मैं तैयार हूँ cricket 19 के एक और गेम प्ले के साथ और ये मुकाबला है india vs sri Lanka का। क्योंकि asia cup चल रहा था तो मुझे भी चुल हुई कि एक एशिया की टीम्स का मैच करवाया जाए, तो मैंने इंडिया और श्रीलंका का मैच करवा लिया। अब मैच जब हुआ तो क्या हुआ कि श्रीलंका ने बना दिए 30 गेंदों में 66 रन और अगर ये मैच हमें जीतना है तो हमें बनाने होंगे 30 गेंदों में 67 रन। और मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि लास्ट में जो होता है ना वो शायद किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। इसी बीच रोहित शर्मा ने खेला है स्ट्रेट शॉट और फील्डर ने पकड़ लिया है बॉल। पहली विकेट का पतन होता हुआ भारतीय टीम के लिए। ये तो अभी मैच शुरू भी नहीं हुआ और रोहित शर्मा आउट हो गए for a duck. Next ball Shikhar Dhawan on strike, pull shot खेला है बट ये क्या, सीधा फील्डर के हाथों में खेल दिया और 0 रन पे 2 विकेट। मैं I can't believe this यार, दोनों भारतीय सलामी ओपनर्स 0 रन पर आउट हो चुके हैं। Dushmantha Chameera on hattrick, back foot से जाके क्या पंच लगाया है यहाँ पर केएल राहुल ने, 4 रन। ओवर की चौथी बॉल स्ट्रेट खेला है, यॉर्कर थी, कितने रन मिलेंगे? पूरे 6 रन, बहुत ही लंबा ये 6। पहले ओवर की आखिरी गेंद, केएल राहुल ऑन स्ट्राइक, इसे भी हवा में खेला है, मिलेंगे यहाँ पर भी पूरे 6 रन, जिसका मतलब है पहले ओवर से हमने बना लिए हैं 16 रन 2 विकेट के नुकसान पे। ओवर काफ़ी ख़राब जा रहा था बट केएल राहुल ने अच्छा बना दिया। और यहाँ पर आप डिफिकल्टी देख ही चुके होंगे, मैं हार्ड डिफिकल्टी पे खेल रहा हूँ, क्योंकि बाद में कभी कोई बोले कि ईजी डिफिकल्टी में खेल के मैच जीत गए होगे तो उसको क्लैरिफाई कर दूँ कि I am playing on a hard difficulty. यहाँ पर करुणा रत्ने की अगली गेंद मिस हुई है बट भागने की क्या ज़रूरत थी यहाँ पर, ये क्या करवा लिया। केएल राहुल भी आउट। ये चुल हुई 1 रन लेने के चक्कर में केएल राहुल सेट बैट्समैन को आउट करवा दिया।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो नहीं।
तो गाइस दूसरा ओवर तो अपने लिए कुछ सूखा सूखा सा ही निकल गया, बट अब अखिला धनंजय आए हैं और ऋषभ पंत स्ट्राइक पे हैं, हवा में खेला है और बहुत ही अच्छी शुरुआत हुई ओवर की, 4 रन प्राप्त किए हैं। दूसरे ओवर की तीसरी गेंद, विराट कोहली ऑन स्ट्राइक, बहुत ही बढ़िया शॉट खेला है, हवा में है, क्या 4 मिलेगा? 6, landed just outside the boundary rope, 6 run मिले हैं, 74 मीटर का बढ़िया 6 विराट कोहली के बल्ले से। तो गाइस मैच हो गया है काफ़ी रोमांचक, क्योंकि अब हमें चाहिए 12 गेंदों में 29 रन जीतने के लिए और वनिंदु हसरंगा आए हैं गेंदबाजी कराने के लिए। ओवर की पहली गेंद फ्लिक किया है उसे और फील्डर वहां तैनात, विकेट। तो दोस्तों पंत के आउट होने के बाद कोहली एक बार फिर से स्ट्राइक पे आए हैं और बहुत ही बढ़िया फ्लिक शॉट खेला है पंत जैसा ही, बट इस बार मिलेंगे 4 रन।
Over की पांचवी गेंद और यहाँ पर ये क्या हो गया, विराट कोहली जो कि बहुत बड़ी उम्मीद थी इंडिया की, वो भी आउट 14 रन पे। नए बल्लेबाज मिस्टर जडेजा ऑन स्ट्राइक और शॉट यहाँ पर बहुत अच्छा खेला है अपनी पहली गेंद पर। कितने रन मिलेंगे? पूरे 4 मिलेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण चौका, इस वक्त इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी। तो इसका मतलब अब आखिरी ओवर में यानी कि 6 गेंदों में हमें चाहिए 21 रन जीतने के लिए और इसरू उड़ाना आए हैं गेंदबाजी करवाने के लिए। पहली गेंद पांड्या ऑन स्ट्राइक, उसको चिप किया है, क्या कितने रन मिलेंगे, कितने रन मिलेंगे? दो रन लिए पहली गेंद पे। ओवर की दूसरी गेंद, शॉर्ट पिच है, खेला है उसे और यहाँ पर मिसफील्डिंग हुई है, मिसफील्डिंग हुई है जिसके कारण मिल जाएंगे 4 रन। बहुत ही बढ़िया। बॉलर यहाँ पर नाखुश हैं। उड़ाना साहब कोई बात नहीं, थोड़े शॉट और उड़वा दो इस ओवर में, मज़ा आ जाए हमें। 4 बॉलों में 15 रन। अरे इसे भी पुल करना चाहते थे, नहीं कर पाए, मिला सिर्फ एक। अरे पिज़्ज़ा वाले भैया, पिज़्ज़ा का ट्रक साइड में पार्क कर लो, हम आ रहे हैं जीत के अभी पार्टी मनाने। Mister Jadeja again on strike. यहाँ पर यॉर्कर गेंद थी, उसको फुल टॉस बना के खेला है, वन बाउंस चौका। लॉर्ड्स का मैदान थोड़ा बड़ा है, जीत की उम्मीद अभी भी बाकी है। 3 गेंदों में 14 रन चाहिए थे, अब जड़ के ये खूबसूरत चौका, चाहिए सिर्फ 10 रन 2 गेंदों में। भाई क्या होगा, उड़ाना ने तो पार्टी की तैयारी कर ली है। Ravindra Jadeja एक बार फिर से स्ट्राइक पर, बॉल और शॉट बहुत ऊंचा है, शॉट बहुत ऊंचा है। मैं डिफ़िकल्टी दिखा दूं पहले ही आप लोगों को, डिफ़िकल्टी मैंने चेंज नहीं करी है। क्या ये 6 होगा? मुझे लग रहा है छक्का होगा, मुझे लग रहा है छक्का होगा। नहीं, landed just inside the boundary rope. कोई बात नहीं, आखिरी गेंद पर यानी कि अब चाहिए 6। बहुत ही गजब शॉट खेला जड्डू ने और पीछे कीपर क्या कर रहा था, बट चलो जो भी है, ये भाई साहब फील्ड में परिवर्तन करते हुए आखिरी बॉल 6 रन। भाई छक्का लग जाए तो बहुत बड़ी बात होगी मेरे लिए। यॉर्कर और शॉट बहुत ऊंचा गया है, क्या ये भी वन बाउंस चौका होगा या 6 होगा? जी नहीं, सीधा लैंड करिए दर्शकों के बीच 6 रनों के लिए और इसी के साथ ये मैच हम जीत गए हैं। मुझे यकीन नहीं हो रहा।
Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow.
10 over का ये मैच था जो कि बारिश की वजह से 5 ओवर का हो गया था और मैंने देख लो फिर से डिफ़िकल्टी देख लो यार, मतलब क्या ही बोलूँ, मुझे यकीन नहीं हो रहा, मगर खुशी बहुत हो रही है यार, हम जीत गए। बहुत ही रोमांचक मैच हुआ। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, means a lot to me. And the most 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 important thing is always respect mother nature.